हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? मेरा नाम है प्रमोद। तो दोस्तों आपके iQOO Neo 7 में साल का पहला अपडेट जारी हो चुका है, यानी जनवरी मंथ का जो अपडेट है वो रिलीज कर दिया गया है। हाँ, ये बात अलग है कि ये जो अपडेट है ट्रायल वर्जन में है, एक से दो दिन के अंदर इसका स्टेबल अपडेट आपके सिस्टम अपडेट में शो हो जाएगा, तब जाके आप अपडेट कर सकते हैं। और ये जो अपडेट है ना, दो पहलू में जारी किया गया है। एक तो उनके लिए जिनके फ़ोन में अभी तक एंड्रॉयड 14 का अपडेट नहीं आया है, तो उनके लिए साइज़ डिफरेंट होगी, बड़ी साइज़ होगी, साढ़े छः जी बी के आसपास की साइज़ होगी। और दूसरा उनके लिए जिनके फ़ोन में ऑलरेडी पहले से एंड्रॉयड 14 अपडेट आ चुका है, वो अपने फ़ोन को अपडेट कर चुके हैं, तो उनके लिए साइज डिफरेंट होगी। लेकिन अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया है एंड्रॉयड 14 के साथ तो वर्जन सेम होगा। तो आज इस video में इसी बारे में बात करने वाले हैं कि आपके iQOO Neo 7 में जो नया सॉफ्टवेयर अपडेट जारी किया गया है ना, उसकी साइज क्या है, वर्जन क्या है और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिले हैं, और ये जो अपडेट है क्या एंड्रॉयड 14 का स्टेबल अपडेट है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो बने रहिएगा दोस्तों video के एंड तक। video अच्छी लगे तो यार लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि आपके iQOO Neo 7 में क्या नया सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला। इसके लिए मैं अपने iQOO Neo 7 की सेटिंग्स में ले चल रहा हूँ, लेकिन उससे पहले मैं दिखा दूं कि मेरा जो iQOO Neo 7 Android 14 पे रन कर रहा है। अगर यहाँ पे सिस्टम अपडेट में जाएंगे तो फिलहाल ये जो अपडेट है यहाँ पे शो नहीं होगा क्योंकि ये ट्रायल वर्जन में है, तो उसके लिए मैं ट्रायल वर्जन में ले चल रहा हूँ। ट्रायल वर्जन में जाएंगे तो आप देख सकते हैं अपडेट नाउ का ऑप्शन आ रहा है। इस पर क्लिक करने के बाद जो अपडेट जारी किया गया है आपके iQOO Neo 7 में उसका इंटरफेस सामने आ जाएगा। और बात करें दोस्तों अपडेट की, तो जो अपडेट जारी किया गया है ना उसका वर्जन आप देख सकते हैं वो है 14.1 12.4। और साइज की बात करें तो यहाँ पे साइज केवल साढ़े चार सौ एम बी के आसपास है, लेकिन अगर आपके फ़ोन में पहले से एंड्रॉयड 14 का अपडेट नहीं आया है ना तो ये जो साइज़ होगी लगभग साढ़े छः जी बी के आसपास की होगी। आपके फ़ोन में आया तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कितने जी बी की साइज़ है। हाँ, यहाँ पे मैं कहूँगा दोस्तों वर्जन सेम रहेगा। बात करें दोस्तों अपडेट लॉक की ना, तो मैं कहूँगा दोस्तों यहाँ पे iQOO ने आपके iQOO Neo 7 के सिस्टम पे काम किया है और एंड्रॉयड 14 के बाद जो भी थोड़ा बहुत बग्स या प्रॉब्लम्स बच गए थे उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। बात करें दोस्तों अपडेट लॉक की, तो सबसे पहले सिस्टम में आपके फ़ोन के सिक्योरिटी पैच को अपडेट किया गया है जो कि जनवरी 2024 का है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि जो मंथ चल रहा है उस मंथ का सिक्योरिटी पैच का अपडेट देखने को मिल रहा है। वहीं पे एक तरह से सिस्टम को और स्टेबलाइज किया गया है, यूजर एक्सपीरियंस को थोड़ा सा और इंप्रूव कर दिया गया है, जो भी थोड़ा बहुत लैगिंग की इशू आ रही थी उसको फिक्स किया गया है। और ये यहाँ पे एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी कि कई बार जो एनिमेशन था ना वो बीच बीच में रुक जाता था, फ्रीज हो जाता था, तो उसको भी यहाँ पे फिक्स किया गया। आप देख सकते हैं optimize game performance and fix the issue where animation occasionally fix. दोस्तों मल्टीमीडिया की, तो एक तरह से मल्टीमीडिया को और इंप्रूव किया गया है, जो भी थोड़ा बहुत आउटपुट में इशू आ रही थी ना उसको फिक्स कर दिया गया। आप देख सकते हैं optimize the audio parameter to improve the stability of audio.
ऐप की
बात करें तो ऐप क्लोन कई बार काम नहीं कर रहा था तो उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। और मैं कहूँगा दोस्तों ये जो अपडेट है एंड्रॉयड 14 का स्टेबल अपडेट है।
अगर आपके फ़ोन में सेम वर्जन के साथ Android 14 का अपडेट आया है तो डेफिनेटली आपको अपने फ़ोन को Android 14 में अपडेट कर लेना चाहिए। ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि ये स्टेबल अपडेट है? ऑलरेडी मैंने iQOO के सर्विस सेंटर पे भी बात किया था, तो ऐसे तो वो डायरेक्ट नहीं कहे कि ये स्टेबल अपडेट है, लेकिन उन्होंने ये कहा कि Android 14 के बाद लगभग 2 से 3 कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आ जाता है तो उसके बाद जो तीसरा अपडेट होता है वो स्टेबल अपडेट होता है। हालांकि इस अपडेट को मैं अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने के बाद इसका डिटेल रिव्यू दूंगा, जिससे आप डिसाइड कर सकें कि आप अपने फ़ोन को Android 14 में अपडेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो चलिए एक बार डाउनलोड और इंस्टॉल कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं कि किसी तरह का कोई एडिशनल फीचर देखने को मिला है कि नहीं मिला है। तो एक बार डाउनलोड कर लेता हूँ मैं।
तो दोस्तों यहाँ पे इस अपडेट के बाद एक इशू देखने को मिला है कि जो बैटरी हेल्थ का फीचर था ना, वो बैटरी सेक्शन से गायब हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बैटरी हेल्थ का फीचर यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। ऐसा क्यों किया गया है पता नहीं। आपको ये प्रॉब्लम फेस हुआ है तो कमेंट में दोस्तों ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही, धन्यवाद।